कक्षा नाइन्थ के स्टूडेंट्स, जय हिंद। स्टूडेंट्स, आज हम आपके CIVICS एनसीईआरटी पाठ्यपुस्तक के स्टूडेंट्स, आज हम आपके CIVICS एनसीईआरटी पाठ्यपुस्तक के चैप्टर पाँच, जिसका नाम लोकतांत्रिक अधिकार यानी कि DEMOCRATIC RIGHTS है, का अध्ययन आरंभ करेंगे। स्टूडेंट्स, आज हम यह भी जानेंगे कि अधिकारों के बिना जीवन यानी कि LIFE WITHOUT RIGHTS क्या होता है और ऐसा किसी व्यक्ति या परिवार या किसी समुदाय के साथ हो, यानी कि किसी व्यक्ति का जीवन, किसी परिवार का जीवन या किसी समुदाय का जीवन बिना अधिकारों के हो या उसके अधिकार छीन लिए जाएँ, तो ऐसी स्थिति में जीवन का क्या अर्थ रह जाता है। तो स्टूडेंट्स देखिए, स्क्रीन पे फोकस कीजिए आप लोग। देखिए CIVICS स्टैंडर्ड नाइन, आपकी जो पाठ्य पुस्तक है एनसीईआरटी CIVICS की, उसका नाम है लोकतांत्रिक राजनीति वन। अभी मैं चैप्टर पाँच पे फोकस कर रहा हूं जिसका नाम है लोकतांत्रिक अधिकार, अंग्रेजी में इसको कहेंगे DEMOCRATIC RIGHTS। और अभी हम जिस संदर्भ की चर्चा करेंगे वो है अधिकारों के बिना जीवन यानी कि LIFE WITHOUT RIGHTS। और स्टूडेंट्स, अभी हम जिस घटना का या जिस स्थान विशेष का हम विस्तार से आपको चर्चा करवाने जा रहे हैं वो है गुवंतनामो बे का जेल, प्रिजन इन गुवंतनामो बे, जो कि यूएसए में है। ठीक है स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स, इस पाठ की शुरुआत जो है हम एक बच्चे के खत से कर रहे हैं, एक बच्चे के बच्चे के द्वारा लिखी गई चिट्ठी के माध्यम से कर रहे हैं। इस बच्चे का जो नाम है वो है अनस जमील अल बन्ना। अनस जमील अल बन्ना, ठीक है। इस बच्चे की उम्र सन 2005 में 9 वर्ष की थी और उसी 9 वर्ष की अवस्था में इस बच्चे ने जो एक चिट्ठी लिखी थी उस चिट्ठी को मैं अभी पढ़ने जा रहा हूं, आप भी सुनेंगे।
स्टूडेंट्स, ये बच्चा इंग्लैंड में था, इंग्लैंड में पढ़ाई कर रहा था, लेकिन इसका जो मूल निवास था, यानी कि इसके पिता का जो मूल निवास था, वो जॉर्डन देश था, ठीक है? तो सऊदी अरब के जस्ट बगल में एक देश है, आप नाम सुने होंगे जॉर्डन, सीरिया, ईरान, इराक, ये सारे देश मध्य पूर्व के देश कहे जाते हैं। आप मानचित्र में देखने का प्रयास कीजिएगा कि जॉर्डन कहाँ पे है है ना? तो जॉर्डन देश के इसके पिता निवासी थे, रहते थे इंग्लैंड में, और चूँकि इंग्लैंड में पूरा परिवार रहता था तो ये बच्चा भी इंग्लैंड में पढ़ाई कर रहा था। ठीक है स्टूडेंट्स, और इसका नाम फिर से एक बार सुन लीजिए, इस बच्चे का नाम अनस जमील अल बन्ना। ठीक है, तो इस बच्चे के द्वारा एक चिट्ठी लिखी जाती है। तो पाठ की शुरुआत भी चिट्ठी से है, तो मैं चिट्ठी को पढ़ता हूं, आप भी ध्यान से सुनिए। स्टूडेंट्स, अब आज अब आप इस चिट्ठी के मजमून को देखिए कि इस चिट्ठी में क्या है, इस खत में क्या है, इस लेटर में क्या है, है ना? तो देखिए टॉप में, ऊपर में देखिए, एक नौ वर्षीय बालक द्वारा ब्रिटिश प्रधानमंत्री को लिखा पत्र। एक नौ वर्षीय बालक द्वारा ब्रिटिश प्रधानमंत्री को लिखा पत्र। शुरुआत करता है बच्चा, प्रिय श्री टोनी ब्लेयर। स्टूडेंट्स, मैं बता दूँ कि सन उन्नीस से लेकर के 2007 तक इंग्लैंड के जो प्रधानमंत्री थे उनका नाम टोनी ब्लेयर था। यानी कि टोनी ब्लेयर 10 साल तक इंग्लैंड के प्रधानमंत्री रहे थे। तो चूँकि यह पत्र जो है वो 2005 में लिखा गया था, उस समय प्रधानमंत्री टोनी ब्लेयर थे, इसलिए टोनी ब्लेयर जी को संबोधित करते हुए यह चिट्ठी लिखा गया है, प्रिय श्री टोनी ब्लेयर। ठीक है स्टूडेंट्स, अब स्क्रीन पे देखिए जो आपको तस्वीर दिखाई दे रही है वो टोनी ब्लेयर जी की तस्वीर है। ठीक है, ये टोनी ब्लेयर जी की तस्वीर है और इसके ठीक नीचे देखिए लिखा हुआ है इंग्लैंड के तिहत्तरवें प्रधानमंत्री टोनी ब्लेयर उन्नीस से लेकर 2007 तक। ठीक है स्टूडेंट्स, आप देख पा रहे होंगे टोनी ब्लेयर जी को। स्टूडेंट्स, आपको मैं बता दूँ कि बच्चा चूँकि इंग्लैंड में पढ़ रहा था और उसको अंग्रेजी की जानकारी थी, इसलिए उसने चिट्ठी जो है अंग्रेजी में लिखा हुआ था। ठीक है, तो मूल चिट्ठी अंग्रेजी में है, उसको हिंदी में रूपांतरित करके मैं आपके समक्ष प्रस्तुत किया हूँ और जो कि हिंदी में रूपांतरित रूप में पाठ्यपुस्तक में भी उपलब्ध है।
ठीक है? तो आप ऊपर में देखिए, a letter written by nine year old child to British PM. PM means prime minister. ठीक है? तो शुरुआत कैसे है? डियर मिस्टर टोनी ब्लेयर। तो अभी मैंने टोनी ब्लेयर जी की तस्वीर आपको दिखाई, जो कि उन्नीस से लेकर 2007 तक इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे। तो स्टूडेंट्स, जब अपनी समस्या बतानी थी बच्चे को, तो उसने पत्र लिखा और उस पत्र को टोनी ब्लेयर जी के पास भेजा। तो इसमें देखिए लिखा हुआ है डियर मिस्टर टोनी ब्लेयर। इसी को यदि हिंदी में रूपांतरित कर देंगे तो प्रिय श्री टोनी ब्लेयर, है ना। तो पहले आप हिंदी वाला देख लीजिए कि हिंदी में इसका रूपांतरित रूप क्या होगा और उसको आप समझने का प्रयास करिए। ठीक है स्टूडेंट्स, अब तक मैंने आपको ये नहीं बताया कि बच्चे ने किस कारण से पत्र लिखा अपने प्रधानमंत्री को। तो इस पत्र को पढ़ते पढ़ते समझाते हुए मैं आपको बता दूंगा कि समस्या क्या है और बच्चे को किन बाध्यताओं के चलते जो है चिट्ठी लिखनी पड़ी थी प्रधानमंत्री को, है ना। तो आपको समस्या भी समझ में आ जाएगी, कारण भी समझ में आ जाएगा और पत्र भी आप समझ लेंगे। तो देखिए, प्रिय श्री टोनी ब्लेयर, बच्चे ने संबोधित किया प्रधानमंत्री जी को। सबसे पहले तो यही कि आप कैसे हैं। तो ठीक है, जो मतलब जैसे मान लीजिए संबोधन करने के बाद किसी भी व्यक्ति को जिसे हम संबोधित करते हैं उसका खैरियत पूछते हैं ना, तो बच्चे ने लिखा कि सबसे पहले तो यही कि आप कैसे हैं, है ना, ऐसे ही लिखना चाहिए पत्र। आगे देखिए, मैंने दो साल पहले आपको पत्र लिखा था, आपने उसका जवाब क्यों नहीं दिया? स्टूडेंट देखिए, ये पत्र उस बच्चे ने सन 2005 में तब लिखा जबकि वो 9 साल का हो गया था। इसका मतलब कि जब वो 7 साल का था तब भी उसने कोई पत्र लिखा था अपने प्रधानमंत्री को, है ना। तो जो दो साल पहले पत्र लिखा गया था अनस जमील अल बन्ना के द्वारा, बच्चे की तस्वीर मैं आपको दिखा चुका हूं, तो उसका जवाब प्रधानमंत्री कार्यालय से नहीं आया। ठीक है, तो वही बच्चा लिख रहा है कि मैंने दो साल पहले आपको पत्र लिखा था, आपने उसका जवाब क्यों नहीं दिया? मैं बहुत दिनों तक आपके जवाब का इंतजार करता रहा, पर आपका आपका जवाब आया ही नहीं। ठीक है स्टूडेंट्स, इसमें समझने वाली कोई खास बात नहीं, आप समझ रहे होंगे।
आगे देखिए, क्या आप मेहरबानी करके मेरे सवाल का जवाब देंगे? क्या आप मेहरबानी करके मेरे सवाल का जवाब देंगे? मेरे पिता जेल में क्यों बंद हैं? अब देखिए, अब आप समस्या को समझिए कि मेरे पिता जेल में क्यों बंद हैं, यानी कि अनस जमील अल बन्ना जो कि सात, जो कि नौ साल का है, वो सन 2005 में अपने प्रधानमंत्री को लिख रहा है कि मेरे पिता जेल में क्यों बंद हैं, वे दूर दराज के गुआंतनामो बे में क्यों रखे गए हैं। स्टूडेंट्स, एक नाम यहाँ पे आ रहा है गुआंतनामो बे, है ना। स्टूडेंट्स, ये जगह इंग्लैंड से भी काफी दूर, अटलांटिक महासागर पार करने के बाद ये स्थान जो है ठीक अमेरिका के निकट में, यूएसए के निकट में एक क्यूबा देश है। उसी क्यूबा देश के पास ये गुआंतनामो बे का एक मतलब जेल है, ठीक है। तो बच्चा कहता है कि मेरे पिता जेल में क्यों बंद हैं, वे दूर दराज के गुआंतनामो बे में क्यों रखे गए हैं, ठीक है। स्टूडेंट्स देखिए, चिट्ठी को मैं अभी थोड़ा सा साइड कर देता हूं और देखिए अब मैं एक नक्शे पे फोकस करता हूं। आप इस नक्शे को ध्यान से देखिए, सबसे ऊपर देखिए ग्रीन कलर में कनाडा, कनाडा एक देश है। उसके ठीक नीचे देखिए वायलेट कलर में, बैंगनी कलर में लिखा हुआ संयुक्त राज्य अमेरिका, है ना। और उसके ठीक नीचे देखिए रेड कलर में लिखा हुआ है मैक्सिको, उसके बगल में, उसके दाहिने हाथ में देखिए मैक्सिको की खाड़ी, है ना। और मैक्सिको की खाड़ी के पूर्व दिशा में एक टापू देश है जिसका नाम है क्यूबा, ठीक है। इस क्यूबा में देखिए वहां पे एरो मार्क से चिन्हित करके लिखा हुआ है गुआंतनामो बे, देख रहे हैं। तो यहां पे दिखाया गया है गुआंतनामो बे की नक्शे में स्थिति, है ना। तो आप देख सकते हैं इस चीज को, आप अपने मानचित्र में भी देख सकते हैं, एटलस में भी आप इस चीज को देख सकते हैं, है ना, कि गुआंतनामो बे कहाँ पे है, क्यूबा कहाँ पे है वो आप देख लीजिए, तो आपको समझ में आ जाएगा कि गुआंतनामो बे कहाँ पे है। और देखिए आप लोग गूगल मैप पे भी यदि आप सर्च करेंगे ना, और गूगल मैप पे सर्च करना भी चाहिए, गूगल मैप पे सर्च कीजिए और देखिए कि गुआंतनामो बे कहाँ पे है। तो इसी गुआंतनामो बे में जो जेल है, उसी जेल में अनस जमील अल बन्ना के पिता को, जिनका नाम है जमील अल बन्ना, उनको रखा गया है, ठीक है। क्यों रखा गया है, किस लिए रखा गया है, किस गलती के कारण रखा गया है, वो बाद में हम लोग सवाल करेंगे, उसको बाद में जानने की कोशिश करेंगे। रखा कहाँ गया है वो समझिए, यानी कि इंग्लैंड से करीब करीब 6000 किलोमीटर दूर अटलांटिक महासागर पार करके, है ना, एक अनजान से स्थान पे एक जेल है, उस जेल पे, उस जेल में उसके पिता को रखा गया है। वो भी काफी समय हो गया है रखा हुआ, ठीक है।
स्टूडेंट्स, अब आपके सामने जो तस्वीर है वो जमील अल बन्ना की तस्वीर है। देख रहे हैं, यही है अनस जमील अल बन्ना के पिता, है ना, जमील अल बन्ना। देखिए, गुआंतनामो जेल के कैदी, कब? 2003 से लेकर के 2007 तक। और ये चिट्ठी कब लिखी गई है? 2005 में, है ना, 2005 के दिसंबर में ये चिट्ठी लिखी गई है। ये उनके उस बच्चे के पिता की तस्वीर है। इस बच, इस, उस बच्चे ने अपने पिता को लंबे समय से नहीं देखा है, लेकिन उसे यहाँ तक पता चला है कि उसके पिता जो हैं वो गुआंतनामो बे जेल में बंद हैं। किस गलती के कारण वहां बंद हैं वो भी नहीं पता, छूटेंगे या नहीं छूटेंगे वो भी नहीं पता, है ना। तो स्टूडेंट्स, हम लोग आगे प्रोसीड करते हैं, है ना। चलिए, वे दूर दराज के गुआंतनामो बे में क्यों रखे गए हैं? बच्चा सवाल पूछ रहा है प्रधानमंत्री से कि मेरे पिता जेल में क्यों बंद हैं, वे दूर दराज के गुआंतनामो बे में क्यों रखे गए हैं? मुझे अपने पिता की कमी बहुत खलती है, किसी को भी खलेगा। मैंने अपने पिता को तीन वर्षों से नहीं देखा है। 2003, 2004, 2005। स्टूडेंट्स, मैं बता दूं कि 2003 के अप्रैल महीने में उनको पकड़ लिया गया था और पकड़ने के बाद 2005 में यह पत्र लिखा गया है। तो बच्चे ने ठीक ही लिखा है कि मैंने तीन वर्षों से अपने पिता को नहीं देखा है। मैं जानता हूं कि मेरे पिताजी ने कुछ भी गलत नहीं किया है। हर बच्चा को यही उम्मीद रहता है कि मेरे पिताजी कोई गलत नहीं किए हैं, या हो सकता है कि कोई गलत किए भी हों तो बताया जाना चाहिए परिवार को कि उसके पिता ने कौन सी गलती की है, है ना। बच्चा आगे लिखता है, क्योंकि वे बहुत अच्छे आदमी हैं। लोग भी मेरे पिताजी के बारे में बहुत आदर से बातें करते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, यहां तक आप समझ गए होंगे। आगे देखिए, आपके बच्चे, आपके बच्चे माने प्रधानमंत्री टोनी ब्लेयर के बच्चे, आपके बच्चे आपके साथ क्रिसमस मनाते हैं, पर मैंने, मेरे भाई और बहनों ने पिछले तीन वर्षों से पिताजी के बिना ही ईद मनाई है। इसके बारे में आप क्या सोचते हैं? देखिए कितना मतलब भावुक होकर के ये पत्र लिखा गया है कि आप जो हैं अपने बच्चों के साथ हर साल क्रिसमस मनाते हैं, लेकिन मैं और मेरे भाई और मेरे बहन जो हैं तीन वर्षों से बिना पिताजी के ही ईद मना रहे हैं। इसके बारे में आप क्या सोचते हैं? मुझे उम्मीद है कि इस बार आप मेरे पत्र का जवाब देंगे।
धन्यवाद। अनस जमील अल बन्ना, उम्र 9 साल, तिथि 7 दिसंबर 2005। ठीक है स्टूडेंट्स, अब आप कुछ-कुछ आप समझ गए होंगे कि मामला क्या है। एक बच्चा है जिसका नाम है अनस जमील अल बन्ना, उसके पिता का नाम है जमील अल बन्ना और उसके पिता को 2003 में पकड़ लिया गया है। पकड़ने के बाद उनको गुआंतनामो बे, जो कि क्यूबा के पास अमेरिका के निकट एक जेल है, उस जेल में रखा गया है। और बच्चे को उम्मीद है कि मेरे पिता ने कोई गलती नहीं की है और बच्चा जो है वो प्रधानमंत्री से सहायता चाहता है, इसलिए बच्चे ने ये पत्र लिखा प्रधानमंत्री को, अपने देश के प्रधानमंत्री को। चूंकि वो इंग्लैंड में रहता है तो वो इंग्लैंड का ही नागरिक है, इंग्लैंड का ही बच्चा है, वो इंग्लैंड के विद्यालय में पढ़ता है, इसलिए अपने देश के प्रधानमंत्री को उसने पत्र लिखा। ठीक है स्टूडेंट्स, जो मूल चिट्ठी जो अंग्रेजी में लिखी हुई है उसे भी आपको एक बार देख लेना चाहिए। देखिए, a letter written by 9 year old child to British PM. Dear Mister Tony Blair, firstly how are you? I sent a letter 2 years ago. Why did not you reply? आपने क्यों नहीं जवाब दिया उसका, जो 2 साल पहले हमने चिट्ठी लिखा था? I was waiting for a long time but you did not reply. मैंने उसका बहुत इंतजार किया लेकिन आपने उसका जवाब नहीं दिया। Please can you give me an answer to my question? क्या आप मेरे सवाल का जवाब देंगे, देना चाहेंगे? Why is my dad in prison? मेरे पिताजी जेल में क्यों बंद हैं? Why is he far away in that Guantanamo Bay? वो इतनी दूर गुआंतनामो बे के जेल में क्यों हैं? I miss my dad so much. मैं अपने पिता को बहुत याद करता हूं। I have not seen my dad for 3 years. मैंने अपने पिता को 3 वर्षों से नहीं देखा है। I know my dad has not done anything. मेरे पिता ने कुछ भी ऐसा नहीं किया है। Because he is a good man, क्योंकि वे एक अच्छे आदमी हैं। I hear everybody speak about my dad in a nice way. मतलब कि जो भी मेरे अड़ोसी पड़ोसी या जो भी उनके जानने वाले लोग हैं वो मेरे पिता को अच्छा आदमी बोलते हैं। Your children spend Christmas with you. आपके जो बच्चे हैं क्रिसमस आपके साथ मनाते हैं। But me and my brothers, लेकिन मैं और मेरे भाई एंड सिस्टर्स और बहनें हैव स्पेंड ईद। ईद आप समझते हैं, ईद मुसलमानों का एक बड़ा त्योहार है, सबसे बड़ा त्योहार है। तो बच्चा लिख रहा है but me and my brothers and sisters have spend Eid alone without my dad for 3 years. 3 साल हो गए मैं, मेरे भाई और बहनें बिना पिता के ही, पिता के अभाव में ही हम लोग ईद मना लेते हैं। What do you think about that? आप इसके बारे में क्या सोचते हैं? I have you will answer me this time. मुझे आशा है इस बार आप मुझे इस पत्र का जवाब देंगे। Thank you. From Anas Jamil Albanna, nine year old. Nine year old बच्चा का उम्र नौ साल है और इस चिट्ठी को उसने लिखा है सात बारह दो हजार पांच को, सेवेंथ ऑफ दिसंबर 2005। ठीक है स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूं कि जो क्यूबा स्थित अमेरिका का गुआंतानामो बे डिटेंशन कैंप है, जिसको आप जेल भी कह सकते हैं, वह दुनिया का बहुत ही कुख्यात जेल है। ठीक है, इस जेल में ऐसे कैदियों को सजा दी जाती है, ऐसे कैदियों को रखा जाता है, पूछताछ की जाती है, इंक्वायरी होती है, जांच होता है, जो कि किसी बहुत बड़े अपराध में शामिल हैं। तो स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूं कि आपको मालूम है कि सितंबर 2001 में अमेरिका पर आतंकवादी हमला हुआ था, है ना। आपको पता है कि अमेरिका के ही तीन जहाजों को हाईजैक कर लिया गया था और वे जहाज जो हैं, एक जहाज तो यूएसए में जो ट्विन टावर था, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर, उससे जाकर टकराता है, है ना, हजारों लोगों की मौत होती है। दूसरा जहाज जो है वो अमेरिका का अमेरिका का जो रक्षा विभाग का जो कार्यालय है पेंटागन, उससे जाके टकराता है, वहां थोड़ी क्षति होती है। और तीसरा जहाज जो है वो पेंसिल्वेनिया के जंगलों में जाकर वो गिर जाता है और उसमें जहाज में बैठे सारे लोग मारे जाते हैं, दूसरे लोगों को कोई क्षति नहीं होती है। तो अमेरिका पर जब आतंकवादी हमला होता है तो अमेरिका की जो गुप्तचर एजेंसी है सीआईए, है ना, तो सीआईए जो है दुनिया भर में, है ना, दुनिया भर में अभियान चलाकर लगभग 700 लोगों को पकड़ती है और उन्हीं 700 लोगों में जो है अनस जमील अल बन्ना के जो पिता थे जमील अल बन्ना, उनको भी पकड़ा गया था। और उनको पकड़ा कहाँ गया था? गैम्बिया नाम का एक देश है अफ्रीका में, वहां से पकड़ा गया था। ठीक है स्टूडेंट्स, आप देखिए गुआंतानामो बे जेल क्यूबा, है ना। ये स्टूडेंट्स, ये जेल जो है क्यूबा का नहीं है, ये जेल जो है वो यूएसए का है, लेकिन है क्यूबा में। ठीक है, इसको आप डिटेंशन कैंप भी बोल सकते हैं, जेल भी बोल सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, आप प्रयास करेंगे अफ्रीका का मानचित्र ढूंढिए, अफ्रीका का मानचित्र को आप एटलस में देखिए और उसमें पश्चिमी क्षेत्र में आप देखिएगा गैम्बिया नाम का एक देश मिलेगा, है ना, जो कि चारों ओर से सेनेगल से घिरा हुआ है। ठीक है, एक गैम्बिया नदी है, गैम्बिया नदी के किनारे किनारे जो है गैम्बिया नाम का एक देश है, एक बहुत ही छोटा देश है, है ना, पश्चिमी अफ्रीका का देश गैम्बिया, जहां से जमील अल बन्ना को अमेरिकी गुप्तचर संस्था सीआईए ने पकड़ा था। ठीक है, तो सीआईए के द्वारा जो अनस जमील अल बन्ना या के पिता जिनका नाम जमील अल बन्ना था, उनको इसी देश से पकड़कर गुवंतनामो बे ले जाया गया था। ठीक है स्टूडेंट्स? स्टूडेंट्स, पाठ की शुरुआत करने से पहले मैंने आपको बताया था कि हम लोग लोकतांत्रिक अधिकार की बात कर रहे हैं, हम लोग डेमोक्रेटिक राइट की बात कर रहे हैं। हम लोग साथ ही साथ अधिकारों के बिना जीवन को भी समझने का प्रयास कर रहे हैं और उसको घटनाओं से जोड़कर देख रहे हैं। तो एक घटना का जिक्र किया हमने स्टूडेंट्स, आगे और भी कुछ घटनाएं हैं जो कि इस पाठ्य पुस्तक में उपलब्ध है, मैं उसको क्रमवार आपको बताने का प्रयास करता हूं और आप भी पाठ्य पुस्तक को पढ़िए, देखिए, समझने का प्रयास कीजिए। ठीक है स्टूडेंट्स, इस जो वीडियो है ये पहला वीडियो, इसको मैं यहीं पे समाप्त करता हूं और इसको मैं आगे भी प्रोसीड करूंगा दूसरे वीडियो के रूप में। ठीक है स्टूडेंट्स, जय हिंद स्टूडेंट्स।